नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम मेरे प्यारे दोस्तों। उम्मीद है कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे और अपनी तैयारी जबरदस्त कर रहे होंगे। और आप सभी को पता है कि मैं आज आपके सामने जो वीडियो लेके आया हूं, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि जो बहुत ही बेसब्री से जो इंतजार है सभी छात्रों को वैकेंसी जो आने वाली है एसएससी वो अग्निवीर जीडी की, तो उसके बारे में बताऊंगा कि कौन-कौन से हमारे विद्यार्थी किस किस पोस्ट में भर सकते हैं और उस पोस्ट के लिए मिनिमम क्या रिक्वायरमेंट होनी चाहिए। तो उसी के रिगार्डिंग ये पूरा वीडियो होने वाला है कि आपकी क्या Age limit होने वाली है या फिर किस पोस्ट के लिए आपको क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, आपको Age Relaxation मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, उसका पूरा डिटेल इस वीडियो में आपको मिलेगा। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करना जरूर भूलें। और मैं आप सभी के नाम अपने देश के जो जवान हैं, सीमा पे जो हैं तैनात हैं इस समय, उन सभी के नाम एक शायरी आपको सुनाना चाहता हूं। और उनके साथ साथ आप सभी जो दोस्त हमारे तैयारी कर रहे हैं उन सभी के लिए एक शायरी समर्पित है। तो अगर आपको शायरी पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक जरूर करिएगा दोस्तों। तो अर्ज किया है कि इनसे भले ही व्यवहार में हो भूल चूक, इनसे मतलब जो हम लोग छात्र हैं जो तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, आपको पता है कि उद्दंड बालक जिनसे घर वाले परेशान और टीचर परेशान, वही बालक सेना में जाते हैं। सबकी बात बस की बात नहीं है सेना में जाना। तो हम लोग ऐसे महान वीर हैं और आप लोग आगे चलकर हमारे देश को आगे ले जाएंगे। तो आप सभी के नाम एक शायरी मैं सुना रहा हूं कि इनसे भले ही व्यवहार में हो भूल चूक, फिर भी ये मस्त जिंदगानी काम आएगी। कभी कभी मानी और कभी नहीं मानी, जो की है वह इन्होंने मन मानी काम आएगी। कि इनसे भले ही व्यवहार में हो भूल चूक, फिर भी ये मस्त जिंदगानी काम आएगी। कभी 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 मानी और कभी नहीं मानी, वह की है जो इन्होंने मन मानी काम आएगी। जब जब कंस शिशुपाल के बढ़ेंगे पाप, कि जब जब कंस शिशुपाल के बढ़ेंगे पाप, नटखट कृष्ण की कहानी याद आएगी। और देश को जरूरत पड़ेगी जब खून की, तो अल्हड़ सी यही नौजवानी काम आएगी, अल्हड़ सी यही नौजवानी काम आएगी। तो ये शायरी जो है आप सभी को समर्पित है और अपना जोश इसी तरीके से बनाए रखें। और मेरा वादा है आपसे कि फिज-, फिजिकल से लेके आपके फॉर्म फिलिंग से लेके आपके सिलेक्शन, सिलेक्शन तक Sitapur Physical Academy आपके साथ रहेगी और आपके उज्जवल भविष्य की कामना करते हुए आज का वीडियो मैं शुरू करता हूं। मैं आपको इस वीडियो में जानकारी दे देता हूं कि आप जो भी कल से फॉर्म भरेंगे, कल यानी 8 फरवरी है, आप सभी को पता है कि कल से जो इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन है ऑनलाइन फॉर्म वो स्टार्ट हो जाएंगे। तो कौन-कौन से छात्र जिन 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 छात्रों को जिस जिस पोस्ट में अप्लाई करना है उसकी क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए उसी के बारे में आपको बताता हूं। तो सबसे पहले इसमें पोस्ट आती है, इसमें कई पोस्टें होती हैं दोस्तों। तो सबसे पहले इसमें पोस्ट आएगी अग्निवीर जीडी की, जो बहुत ही फेमस पोस्ट है। अगर आपको अग्निवीर जीडी का फॉर्म फिल करना है तो आपके पास आप मिनिमम टेंथ पास होने चाहिए, यानी आप कक्षा 10 पास होने चाहिए और ओवरऑल आपके 50% होने, 45% होने चाहिए। 45% मतलब ये कहने का मतलब हमारे कि अगर आप टेंथ पास हैं और टेंथ में आपके 45% अंक होने चाहिए, तभी आप इस वैकेंसी में फॉर्म अपना अप्लाई कर पाएंगे। और यहाँ पे एक स्पेशल नोट दिया हुआ है कि मिनिमम 30% इन ईच सब्जेक्ट, यानी आपके टेंथ में किसी भी सब्जेक्ट में 33 नंबर से कम नहीं होने चाहिए। अगर आपके किसी भी सब्जेक्ट में 33 नंबर से कम आएंगे तो फिर आप जो अग्निवीर जीडी का फॉर्म है ये आप नहीं भर पाएंगे, क्योंकि यहाँ पे साफ साफ 2023 की नोटिफिकेशन में मेंशन किया गया था दोस्तों कि आपको दो इसकी फुलफिल कंडीशन फुलफिल करनी पड़ेगी कि पहला आप टेंथ पास होने चाहिए 45% के साथ, और दूसरा पॉइंट ये है कि मिनिमम 33% यानी आपके हर सब्जेक्ट में 33 नंबर से कम नहीं होने चाहिए। दूसरी जो पोस्ट आती है दोस्तों इसकी, वो होती है अग्निवीर टेक्निकल की। तो टेक्निकल में अगर आपको अप्लाई करना है तो उसमें आपको टेंथ पास होना चाहिए। टेंथ मतलब आप कक्षा बारह पास होने चाहिए, इंटरमीडिएट किसी भी बोर्ड से हो सकते हैं, वो डिपेंड नहीं करता है। और उसमें जो सब्जेक्ट होने चाहिए वो फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ होने चाहिए। यानी आपके कक्षा बारह में अगर फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ और इंग्लिश पचास परसेंट, इंग्लिश पचास परसेंट का मतलब ये है कि इंग्लिश सब्जेक्ट जो है उसके अंदर आपके सौ में से पचास नंबर होना मस्ट है दोस्तों। अगला जो पॉइंट है इस पे कि minimum forty percent in each subject, यानी आपके ट्वेल्थ में चालीस परसेंट से कम नंबर नहीं होने चाहिए अगर आपको अग्निवीर टेक्निकल का फॉर्म फिल करना है। अगला जो, या तो अगर आपको अग्निवीर टेक्निकल में फिल करना है तो आपके पास अगर ट्वेल्थ पास नहीं है, आप सिर्फ टेंथ पास हैं, तो अगर आप टेंथ से अप्लाई करेंगे तो उसके लिए आपको डिप्लोमा की जरूरत पड़ने वाली है। अगर आप अग्निवीर टेक्निकल में अप्लाई करेंगे तो आप अगर टेंथ लेवल से डालेंगे तो टेंथ लेवल में पचास परसेंट होने चाहिए और इंग्लिश, मैथ और साइंस में चालीस चालीस नंबर होने चाहिए। चालीस परसेंट का मतलब यही होता है दोस्तों कि सौ में से चालीस नंबर आपके होने चाहिए। और अगला है, अगर टेंथ से अप्लाई करेंगे तो उसमें डिप्लोमा होना चाहिए। डिप्लोमा मतलब आईटीआई होनी चाहिए। आईटीआई आप किसी भी ट्रेड से हो, काफी ट्रेड्स आती हैं, जो फेमस ट्रेड हैं वो मैं आपको बता देता हूं कि इलेक्ट्रीशियन होना चाहिए, फिटर होना चाहिए या फिर मैकेनिकल होना चाहिए। बहुत सारे आईटीआई डिप्लोमा आप सभी को पता है, वो किसी एक में से होना चाहिए। अब आपकी नेक्स्ट जो जानकारी है वो हमारे सर देंगे, प्रियांशु सर। और अब मैं आप प्रियांशु सर को बुलाता हूं और आपको आगे की जानकारी प्रोवाइड करते हैं वो।
बनेगा नायाब हीरा तू, जरा सा ठोकरे तो खा, समझ पाओगे खुद को तुम तभी जब दर्द चीखेगा। मुसीबत में मुस्कुराकर सफल होना किसे कहते, समय आने तो दो साहब जमाना हमसे सीखेगा, जमाना हमसे सीखेगा। जय हिंद, नमस्कार साथियों, मैं प्रियांशु तिवारी एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं Sitapur Physical Academy में। साथियों, आप सभी लोगों को जैसे कि अभी पवन सर ने इंफॉर्मेशन दी है, बहुत ही शानदार इंफॉर्मेशन आप सभी लोगों को प्राप्त हुई है। इसी तरीके से आप सभी लोग अगर हमसे जुड़े रहेंगे तो आपको फॉर्म भरने से लगा करके आपको अपनी तैयारी कैसे करनी है, कितने घंटे पढ़ाई करनी है, साथियों बहुत ही शानदार व्यवस्था Sitapur Physical Academy के द्वारा तैयार की जा रही है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे गरीब घर के बच्चे हैं जो एकेडमी नहीं ज्वाइन कर पाते हैं। क्या है, रहने खाने का फीस पे नहीं कर पाते हैं तो एकेडमी नहीं ज्वाइन कर पाते। साथियों, उनके लिए बहुत ही शानदार व्यवस्था तैयार की गई है। आप सभी लोगों को कम से कम, मतलब ये समझ लीजिए कि आप सभी लोगों को लगभग फ्री क्लासेस मिलने वाली हैं। फ्री क्लासेस मिलेंगी, रहना खाने की जो आपकी टेंशन है कि मतलब एकेडमी में आओगे कैसे पे करोगे, ये सारी टेंशन खत्म हो जाएगी और आप घर बैठे फौजी बन पाएंगे। साथियों, लिखित परीक्षा की तैयारी, फिजिकल की तैयारी, कैसे आपको फिजिकल अपना प्रिपेयर करना है, और साथियों वैसे ही जैसे आप रिटन परीक्षा को क्वालिफाई कर लेते हैं या फिर रिटन परीक्षा दे के आते हैं, उसके पहले उसके बाद तुरंत ही प्री मेडिकल रखा जाएगा। आप सभी लोगों का संपूर्ण मेडिकल चेकअप होगा, जो प्रॉब्लम होगी Sitapur Physical Academy के द्वारा ट्रीटमेंट किया जाएगा, वो भी निःशुल्क ट्रीटमेंट होगा और आपको पूर्णतया फिट किया जाएगा अगर आपके कोई मेजर पॉइंट नहीं है। मेजर पॉइंट जैसे आंख का पॉइंट हुआ, कुछ ऐसे मेजर पॉइंट होते हैं जो फिट नहीं किए जा सकते, उनको छोड़ के जो भी आपके पॉइंट्स होंगे उनको फिट किया जाएगा। साथियों, वीडियो को ज्यादा लंबा ना करते हुए आइए अब टॉपिक पे बात करते हैं। साथियों, बहुत सारे बच्चों का यह कमेंट आता था कि सर एज क्राइटेरिया क्या रहने वाला है, कि मतलब एज कहां से कहां तक काउंट होगी। सर मेरी डेट ऑफ बर्थ एक एक दो हजार तीन है, क्या मैं भारतीय सेना अग्निवीर जीडी की भर्ती देख पाऊंगा? एक एक दो हजार सात है, क्या मैं भर्ती देख पाऊंगा? साथियों, आप सभी लोगों के यह सारे डाउट्स आज क्लियर होने वाले हैं। साथियों, अगर हम बात करें अग्निवीर जीडी, जीडी ट्रेड की अगर हम बात करें तो एक अक्टूबर दो हज़ार तीन से आपकी एज काउंट होगी और एक अप्रैल दो हज़ार सात तक आपकी एज काउंट की जाएगी। साथियों, अगर एक अप्रैल दो हज़ार सात के बाद के हैं, मतलब अगर आप ऊपर हैं तो आप भारतीय सेना जीडी ट्रेड में फॉर्म नहीं फिल कर पाएंगे। साथियों, सेम कंडीशन है क्लर्क में। साथियों, बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे क्या टेक्निकल में जो आपकी एज है वो Age Relaxation मिलेगा या क्लर्क में मिलेगा। साथियों, Age Relaxation कहां से दिया जाता है आप सभी लोगों को आज ये पता चलेगा, क्योंकि बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं बता देते हैं कि इस ट्रेड में मिलेगा उस ट्रेड में मिलेगा, लेकिन उनको जरा सा भी ज्ञान नहीं होता है कि ये जो Age Relaxation है वह क्यों मिलने वाला है। साथियों, जो आप जीडी की ट्रेड में फॉर्म फिल करते हैं वो आप फॉर्म फिल करते हैं टेंथ से, है ना, और क्लर्क ट्वेल्व, साथियों इंटरमीडिएट की परीक्षा जब क्वालिफाई करते हैं तभी आप क्लर्क में फॉर्म फिल कर पाते हैं। सेम कंडीशन टेक्निकल में भी है, जब आप ट्वेल्व का फॉर्म फिल कर, सॉरी, जब आप टेक्निकल का फॉर्म फिल करेंगे तो आप ट्वेल्व क्वालिफाई होना चाहिए, मतलब इंटरमीडिएट की परीक्षा क्वालिफाई होना चाहिए, मतलब दो साल। साथियों दो साल है ना, दो साल की पढ़ाई और एक्स्ट्रा होनी चाहिए। तो आप सभी लोग, बहुत सारे बच्चे ये भी क्वेश्चन कर रहे थे क्या जीडी में भी छूट मिलेगी? नहीं मिलेगी साथियों। क्लर्क, टेक्निकल, इन दो में छूट मिलने के चांसेस हैं। जैसे कि NA nursing assistant, NA nursing assistant में साढ़े सत्रह से इक्कीस वर्ष, सॉरी तेईस वर्ष लेते हैं, साढ़े सत्रह से तेईस वर्ष लेते हैं। क्यों? क्योंकि उसमें टेन प्लस टू ले रहे हैं। वही कंडीशन यहां पर भी है कि जब आप क्लर्क में फॉर्म फिल करेंगे तो आपके पास टेन प्लस टू होना चाहिए, अगर आप टेक्निकल में फॉर्म फिल करेंगे तो आपके पास टेन प्लस टू होना चाहिए, तभी आप इन ट्रेड्स में फॉर्म को फिल कर पाएंगे। तो साथियों, आप सभी लोग किसी भी भ्रम में ना रहें, आपका आज डाउट क्लियर होने वाला है, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो आपके मन में भ्रम बना के रखते हैं, ऐसा थंबनेल लगाते हैं, ऐसा टाइटल लिखते हैं कि आप तुरंत क्लिक करते हैं और देखते हैं, और बाद में आपको अंदर जब वीडियो आप, आप पूरी देखते हैं तो कुछ भी नहीं मिलता है। तो आपको ऐसा नहीं होने वाला है आपके साथ। आप मात्र एक रात का वेट करेंगे, आपका नोटिफिकेशन जो है वो आठ, आठ फरवरी को आने वाला है। तो साथियों, कल आपका नोटिफिकेशन आ जाएगा। जब तक नोटिफिकेशन नहीं आ जाता है तब तक आप किसी भी चीज को सही नहीं मानेंगे। आपका जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा, आप सभी लोग डिस्क्रिप्शन में जाइए, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए, वहां पर आपको बिल्कुल कंप्लीट नोटिफिकेशन डिटेल्स में मिल जाएगा। उधर ही आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा कि आपको मतलब किस ट्रेड में फॉर्म फिल, फिल कर सकते हैं, कितनी एज में छूट है, आपके नंबर कम है तो आप किस ट्रेड में अप्लाई कर सकते हैं। साथियों, अगर आपको फॉर्म भरने में समस्या आ रही है तो इस नंबर पे आप मैसेज करेंगे nine four five five three four seven two nine four, और इस नंबर पे आप अपने डॉक्यूमेंट्स भेजेंगे। आपका फॉर्म फिल करके Sitapur Physical Academy के द्वारा आपका फॉर्म फिल किया जाएगा, जिसका कोई भी चार्ज नहीं लिया जाएगा। ऑनलाइन जो फीस कटेगी केवल वही चार्ज आपको पे करना होगा। आपका फॉर्म फिल करके आपका जो भी रिसीविंग निकलेगी वो आप तक पहुंचा दी जाएगी। तो साथियों, अब आपके साथ Sitapur Physical Academy है तो आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। बिल्कुल सहयोग के साथ आप सभी लोगों की समस्या हमारी समस्या है, आपकी पूर्णतया हेल्प की जाएगी। अगर कोई भी समस्या है तो आप इस नंबर पर मैसेज या कॉल कर सकते हैं। यहां पर लिखित परीक्षा का ऑफलाइन भी बैच स्टार्ट हो चुका है, जिसमें आपको डेढ़ घंटे सुबह फिजिकल मिलेगा, डेढ़ घंटे शाम को फिजिकल मिलेगा। कंप्लीट छह से सात घंटे की क्लासेस मिलेंगी। जैस जब तक आपका बेसिक चलेगा तब तक साप्ताहिक टेस्ट होगा। जैसे ही आपका बेसिक कंप्लीट होता है, जैसे ही आपका एक मंथ कंप्लीट होता है, आपका रोज टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। साथियों, आप सभी लोग अपनी अगर सफलता को सुनिश्चित करना चाहते हैं तो आज ही ज्वाइन करें Sitapur Physical Academy. अगर वर्दी है संकल्प तो Sitapur Physical Academy ही है विकल्प। साथियों, मिलते हैं एक नई इंफॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।